हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Modest Maths में। फ्रेंड्स, आज ये Class from Home का Part-9 है। जी हाँ, क्लास ये आज 9 है। तो चलिए शुरुआत करते हैं फ्रेंड्स इस वीडियो को हम लोग। 5% प्रतिवर्ष चक्रवृद्धि ब्याज पर 800 रुपये की धनराशि कितने वर्ष में आठ सौ बिरासी रुपये हो जाएंगे? देखिए क्वेश्चन हम लोग से ऐसा बोल रहा है कि 5% प्रतिवर्ष रेट जो है 5% दिया हुआ है और बोला है कि अगर 800 रुपया है तो वह कितने वर्ष में आठ सौ बिरासी रुपये हो जाएगा चक्रवृद्धि ब्याज पर। जी हाँ, ध्यान दीजिएगा, ये चक्रवृद्धि ब्याज है, साधारण ब्याज नहीं है। तो इसके लिए देखिए जो फॉर्मूला होता है वो हम लोग यूज करेंगे। यहाँ पे एक ए बराबर फॉर्मूला होता है P into one plus R बटे में हंड्रेड का पावर एन। एन मतलब होता है यहाँ पे नंबर ऑफ टाइम। तो इसी एन के बारे में हम लोग से पूछ रहा है कि एन जो है यहाँ पे क्या होगा। तो ए देखिए मतलब कि हो गया अमाउंट, मिश्र धन। तो ए हो गया हम लोग के लिए आठ सौ बिरासी, तो यहाँ पे लिख लेते हैं आठ सौ बिरासी। प्रिंसिपल कितना है तो आठ सौ रुपया है, तो यहाँ पे आठ सौ रुपया देते हैं। वन का तो वन रहेगा, रेट कितना है तो पाँच प्रतिशत है और बट्टे में है सौ है, इसका पावर कितना हो जाएगा एन। पाँच से देखिए ये कट जाएगा बीस बार में। अब इस आठ सौ को इधर ले आएंगे अगर तो ये ऐसा हो जाएगा आठ सौ बिरासी और बटे में आठ सौ और बराबर में देखिए ये क्या हो जाएगा बीस। एलसीएम जब इसको ले लेंगे तो ये ऐसा आ जाएगा इक्कीस बटा बीस, इक्कीस बटा बीस आएगा और पावर एन रहेगा। अब इधर के नंबर को काट लेते, देखिए कटने वाला है ये तो कटेगा, दो से कटेगा ये चार सौ बार में और दो से ये कटेगा चार, चार और एक, ऐसा कटेगा। अब देखना ये है कि जो ये नीचे वाला नंबर है या ऊपर वाला नंबर है, क्या ये किसी का स्क्वायर या क्यूब हो रहा है क्या। तो बीस का देखिए ये स्क्वायर है चार सौ और इक्कीस का ये स्क्वायर है, तो इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं इक्कीस बटा बीस का पावर दो बराबर में इधर इक्कीस बटा बीस का पावर एन। इसी एन को निकालना था तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो एन बराबर क्या निकलेगा दो, मतलब कि दो साल। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आप लोग को बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आई होगी, कहीं कोई कंफ्यूजन या दिक्कत नहीं हुई होगी। चलिए सेम क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप सेम पैटर्न का इस क्वेश्चन को बनाइए वीडियो को पॉज करके और इसका सही आंसर हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दीजिए फ्रेंड्स।
सेब को दो रुपये में तीन की दर से खरीदा गया और तीन रुपये में छः की दर पर बेचा गया तो उसका हानि प्रतिशत क्या है? देखिए इस टाइप का क्वेश्चन जो है एग्जाम में देखते होंगे बहुत बार पूछा जाता है और ये भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। तो इसके लिए देखिए एक बहुत ही अच्छा ट्रिक है जो आज आप लोग को बता रहा हूँ मैं। देखिए इधर रुपीज रखना है आपको और इधर क्वांटिटी रखना है इसका। तो रुपया कितना है, दो रुपया में कितना पीस खरीदता है, तीन पीस, और फिर जो है तीन रुपया में बेचता कितना है, तो छः पीस। अब क्रॉस इंटू कर लेना है, ऐसा क्रॉस इंटू करना है। नीचे वाले नंबर से जो इसको इंटू करेंगे इसको यहाँ पहले रखेंगे हम लोग ऐसा नौ, और इधर का ये रखेंगे हम लोग। तो इधर वाला नंबर जो है सीपी कहलाता है और ये एसपी कहलाता है, सॉरी ये हो गया सीपी और ये हो जाएगा एसपी। तो बारह रुपये का सामान है और हम लोग उसको कितना में बेच दिए, नौ रुपया में। बारह का सामान था और नौ में बेच दिए, तो हम लोग को क्या हुआ है, तीन रुपये का लॉस हो रहा है। कितने में, बारह रुपया में। बारह का सामान था, अब परसेंट लाना है तो इंटू हंड्रेड कर देंगे, तीन से कट जाएगा ये चार बार में, चार से ये कट जाएगा पच्चीस बार में, तो मतलब कि पच्चीस प्रतिशत की हानि, पच्चीस प्रतिशत की हानि। देखिए ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। सेम फॉर्मेट का यह क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वीडियो को पॉज करें और इसको बनाएं, इसका सही आंसर हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दें। ए किसी टंकी को दस घंटे में भर सकता है जबकि बी उसे पंद्रह घंटे में खाली कर सकता है। दोनों नल एक साथ खोल दिए जाए तो टंकी जो है कितने देर में भर जाएगी? तो चलिए दो नल है, एक ए है जो कि दस घंटे में भर सकता है और बी जो है वो पंद्रह घंटे में खाली कर सकता है। तो भरने वाला को हम लोग प्लस रख लेते हैं और खाली करने वाला को ऐसा माइनस में रख लेते हैं समझने के लिए। अब इस दोनों का एलसीएम अगर लें तो पंद्रह और दस का एलसीएम कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, हो जाएगा तीस। दस से ये कटेगा तीन बार में और ये कटेगा दो बार में, तो ये माइनस में रहेगा। तो इसका मतलब क्या है कि एक घंटे में तीन लीटर ये भरता है जबकि ये दो लीटर खाली कर देता है। तो एक घंटा का अगर काम देखा जाए तो कितना होगा, एक घंटे में एक लीटर ही भराएगा, एक घंटे में एक लीटर भराएगा। और भरना कितना है, तीस लीटर भरना है, तो एक से डिवाइड कर देंगे तो कितना घंटा लगेगा भरने में, तो भरने में लगेगा तीस घंटा। Option number option number D इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग को बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आया होगा। एग्जाम में अगर ऐसा क्वेश्चन आए फ्रेंड्स तो आप जरूर बना लीजिएगा। और अभी खैर सेम फॉर्मेट का ये क्वेश्चन बनाइए आप पहले वीडियो को पॉज करके और इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दीजिए।
ए किसी कार्य को 12 दिन में तथा बी इसे 18 दिन में कर सकते हैं। दोनों ने मिलकर कार्य आरंभ किया, परंतु कार्य आरंभ होने के तीन दिन बाद बी ने कार्य छोड़ दिया। पूरा कार्य कितने दिन में समाप्त हुआ? चलिए ध्यान से इस क्वेश्चन को पहले समझिए। बोलता है कि ए जो है ए जो है वो किसी कार्य को बारह दिन में कर सकता है, जबकि बी इसी कार्य को बोलता है अट्ठारह दिन में कर सकता है। ठीक है? तो सबसे पहले क्या करते हैं, दोनों का एलसीएम निकाल लेते हैं हम लोग। तो चलिए अठारह और बारह का एलसीएम हो जाएगा छत्तीस, बारह से ये आएगा तीन और ये आएगा दो। तो एक दिन का काम ये लोग का कितना हो जाएगा, तीन प्लस दो मतलब कि पाँच। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, ये एक दिन का काम है पाँच। अब क्या हुआ कि काम आरंभ जब हुआ उसके तीन दिन के बाद बी जो है वो काम छोड़ करके चला गया। तो बी तो चला गया, लेकिन ए जो है उसको तो काम करना होगा। तो तीन दिन तक तो दोनों साथ में काम किया होगा। ध्यान दीजिएगा, तीन दिन तक दोनों साथ में काम किया होगा, मतलब कि एक दिन में पांच काम कर रहा था दोनों, तो तीन दिन में दोनों मिलकर के काम कितना कर दिया होगा, पंद्रह कर दिया होगा फ्रेंड्स। अब जो है शेष कार्य अगर देखा जाए तो कितना बच रहा होगा, शेष कार्य जो है बच रहा होगा इक्कीस। अब इस इक्कीस काम को कौन करेगा, बी तो चला गया है, और ए करेगा तो ए का क्षमता कितना एक दिन में तीन काम करने का, तो ये करेगा तीन के हिसाब से सात दिन में। तो टोटल काम पूछा है तो देखिए तीन दिन यहाँ पे हुआ था और सात दिन ए लिया, तो टोटल काम जो है कितने दिन में होगा, सात प्लस तीन मतलब कि दस दिन। तो दस देखिए किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर बी में है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। चलिए अब सेम पैटर्न का ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, वीडियो को पाउच करके सही आंसर इसका इसके कमेंट बॉक्स में हमारे दीजिए फ्रेंड्स। नेक्स्ट देखिए, एक वर्ग का परिमाप 28 सेंटीमीटर है। चलिए एक वर्ग है, पहले छोटा सा एक वर्ग बना लेते हैं यहाँ पे समझने के लिए। देखिए एक वर्ग है जिसका चारों भुजा क्या होता है, बराबर होता है। तो एक वर्ग है, इसका परिमाप दिया हुआ है, तो परिमाप कैसा होता है, चारों को जोड़ करके जो होता है वो परिमाप होता है। मतलब कि चार बार है तो चार ए बराबर लिख सकते हैं हम लोग अट्ठाईस, तो ए बराबर कितना आएगा सात। हम लोग को निकालना क्या है, तो फिर इस वर्ग का क्षेत्रफल। तो चलिए वर्ग का क्षेत्रफल बराबर क्या फॉर्मूला होता है, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर। तो ए स्क्वायर मतलब कि ए बराबर मिला है सात, तो क्या कर देना है, सात का स्क्वायर कितना आ जाएगा, उनचास centimetre square. Option number option number D इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोगों को बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आई होगी। कहीं कोई परेशानी या दिक्कत हुई होगी फ्रेंड्स तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। फ्रेंड्स वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो इसे ज़रूर लाइक करें, अपने स्टडी ग्रुप में शेयर करें, और अगर आप इस चैनल में नए स्टूडेंट हैं तो हमसे अभी तुरंत जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें फ्रेंड्स, ताकि हमारे सभी इंपॉर्टेंट वीडियो का इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए, नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। चलिए सेम पैटर्न का ये क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, वीडियो पॉज करके इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। वीडियो पसंद आया फ्रेंड्स तो शेयर, लाइक और कमेंट करें। इस वीडियो को देखने के लिए आप।